राजाओं का पहला ग्रंथ, अध्याय छः, मंदिर निर्माण। इज़राइलियों के मिस्र देश से निर्गमन के 480वें वर्ष, इज़राइल पर सुलेमान के शासनकाल के चौथे वर्ष, जीव मास में अर्थात दूसरे महीने में उसने प्रभु का मंदिर बनवाना प्रारंभ किया। वह मंदिर जिसे राजा सुलेमान ने प्रभु के लिए बनवाया, साठ हाथ लंबा, बीस हाथ चौड़ा और तीस हाथ ऊंचा था। मंदिर के मध्य भाग के सामने बीस हाथ लंबा द्वार मंडप था, जो मंदिर की चौड़ाई के बराबर था और मंदिर के सामने उसकी लंबाई दस हाथ की थी। उसने मंदिर में जालीदार खिड़कियां भी लगवाई। फिर उसने मंदिर की दीवारों के सहारे बाहर मंदिर की चारों दीवारों के आसपास, मध्य भाग और भीतरी परम पवित्र स्थान के आसपास एक उपभवन बनवाया, जिसमें कई मंजिलें और कमरे थे। उपभवन की सबसे निचली मंजिल पांच हाथ चौड़ी थी, बीच वाली छह हाथ और तीसरी सात हाथ। मंदिर की बाहरी दीवारों के पास कुर्सियां बनवाई गई, जिससे उपभवन का कोई भाग मंदिर की दीवारों के अंदर ना किया जाए। मंदिर के निर्माण में ऐसे पत्थरों का उपयोग किया गया जो खदानों पर ही गढ़े गए थे और मंदिर बनते समय हथौड़ा, छेनी या और किसी प्रकार के लोहे के औजारों की आवाज़ सुनाई नहीं दी। नीचे वाली मंजिल का द्वार मंदिर के दक्षिण ओर था। एक घुमावदार सीढ़ी से दूसरी मंजिल तक और दूसरी मंजिल से तीसरी मंजिल तक जाया जा सकता था। जब मंदिर की दीवार खड़ी हो गई, उसने मंदिर के ऊपरी भाग को देवदार लकड़ी की कड़ियों और तख्तों से ढकवा दिया। उसने मंदिर के चारों ओर उपभवन बनवाए, जिनकी ऊंचाई पांच हाथ थी। वे उपभवन देवदार की कड़ियों द्वारा मंदिर से जुड़े हुए थे। तब सुलेमान को प्रभु की यह वाणी सुनाई दी, इस मंदिर के संबंध में जिसे तुम बनवा रहे हो, यह ध्यान रखोगे, यदि तुम मेरी विधियों और नियमों के अनुसार आचरण करोगे और मेरे सब आदेशों का पालन करते हुए उनके मार्ग पर चलते रहोगे, तो मैं तुम्हारे पिता दाऊद से तुम्हारे विषय में की हुई प्रतिज्ञा पूरी करूंगा। मैं इज़राइलियों के बीच निवास करूंगा और अपनी प्रजा इज़राइल का परित्याग नहीं करूंगा।
सुलेमान ने मंदिर का निर्माण पूरा किया। उसने मंदिर के फर्श से छतगिरी तक मंदिर की भीतरी दीवारों पर देवदार के तख्ते मड़वा दिए और मंदिर के फर्श पर सनोवर के तख्ते लगवाए। उसने मंदिर के भीतरी पिछले भाग में फर्श से छतगिरी तक देवदार के तख्तों में एक कक्ष बनवाया। वह कक्ष बीस हाथ लंबा था। वह मंदिर का अंतर्गृह परम पवित्र स्थान था। मंदिर अर्थात भीतरी परम पवित्र स्थान के सामने वाला मध्य भाग चालीस हाथ लंबा था। मंदिर के भीतर के देवदार के तख्तों पर बेड़ियों और खिले हुए फूल कड़े हुए थे। सब जगह देवदार दिखाई देता था और पत्थर कहीं भी नहीं। उसने मंदिर के भीतरी भाग में प्रभु के विधान की मंजूसा रखने के लिए परम पवित्र स्थान बनवाया। वह परम पवित्र स्थान बीस हाथ लंबा, बीस हाथ चौड़ा और बीस हाथ ऊंचा था। उसने उसे और देवदार की लकड़ी की वेदी को शुद्ध सोने से मढ़वाया। सुलेमान ने समस्त मंदिर को भीतर से शुद्ध सोने से मढ़वाया और भीतरी परम पवित्र स्थान के सामने सोने की संकलें लगवाई और उसे शुद्ध सोने से मढ़वा दिया। उसने समस्त मंदिर को सोने से मढ़वा कर मंदिर का निर्माण कार्य पूरा किया और परम पवित्र स्थान की वेदी को पूर्णतया सोने से मढ़वाया। मंदिर के दो केरूब। भीतरी परम पवित्र स्थान के लिए उसने जैतून वृक्ष की लकड़ी के दो केरूब बनवाए। प्रत्येक दस हाथ ऊंचा था। केरूबों के पंख पांच हाथ के थे। एक पंख की नोक से दूसरे पंख की नोक तक की दूरी दस हाथ थी। दोनों केरूबों की नाप और आकार एक था। पहले केरूब की ऊंचाई दस हाथ थी और दूसरे केरूब की भी। उसने उन केरूबों को मंदिर के भीतरी भाग में रखवाया। उन केरूबों के पंख इस प्रकार फैले हुए थे कि एक केरूब का पंख एक ओर की दीवार तक पहुंचता था और दूसरे केरूब का पंख दूसरी ओर की दीवार तक। दोनों के दूसरे पंख मंदिर के मध्य में एक दूसरे का स्पर्श करते थे। उसने केरूबों को सोने से मढ़वाया। उसने मंदिर के आसपास की सब दीवारों पर भीतरी और बाहरी भागों में केरूबों, खजूरों और खिले हुए फलों की आकृतियां खुदवाई। उसने मंदिर के भीतरी और बाहरी भागों के फर्शों को सोने से मढ़वाया।
मंदिर के द्वार। उसने भीतरी परम पवित्र स्थान के द्वार के लिए जैतून की लकड़ी के कीवड़ बनवाए। उनकी चौखटों में पांच पहल थे। उसने उन दोनों जैतून की लकड़ी के कीवड़ों पर केरूब, खजूर और खिले हुए फूल खुदवाए और उन पर सोना मढ़वाया। उसने मध्य भाग के प्रवेश द्वार के लिए जैतून की लकड़ी की वर्गाकार चौखटें बनवाई और सनोवर की लकड़ी के दो कीवड़, जिनमें दो पल्ले थे, जो चूलों पर मुड़ते थे। उसने उन पर केरूबों, खजूरों और खिले हुए फलों को खुदवाया और उस नक्काशी पर सोना मढ़वाया। उसने भीतरी आंगन के घेरे को गढ़े हुए पत्थरों के तीन रद्दे और देवदार की एक परत लगाकर बनवाया। चौथे वर्ष के जीव मास में प्रभु के मंदिर की नींव डाली गई थी और ग्यारहवें वर्ष के बूल मास में, अर्थात आठवें महीने में मंदिर नक्शे के अनुसार पूर्णतया समाप्त हुआ। उसे बनाने में उसे सात वर्ष लगे। अध्याय सात, सुलेमान का महल। अपने निजी भवन के निर्माण में सुलेमान को तेरह वर्ष लगे। उसने लेबनान का वन भवन इस प्रकार बनवाया, वह सौ हाथ लंबा, पचास हाथ चौड़ा और तीस हाथ ऊंचा था। उसमें देवदार के खंभों की चार पंक्तियां थी और उन खंभों पर देवदार की धरने रखी गई। खंभों पर पैंतालीस धरने रखी गई। हर वीथी पर पंद्रह धरने और उनके ऊपर देवदार की छत लगाई गई। भवन में खिड़कियां की तीन पंक्तियां थी। तीन तीन खिड़कियां आमने सामने थी। सब द्वारों में वर्गाकार चौखटें थी और तीन तीन खिड़कियां आमने सामने थी। उसने पचास हाथ लंबा और तीस हाथ चौड़ा स्तंभ वाला कक्ष बनवाया। उसके सामने खंभों का छतदार मंडप था। फिर उसने सिंहासन कक्ष और न्यायालय बनवाया, जिसमें वह न्याय करने वाला था। उसने उसमें फर्श से छतगिरी तक देवदार लकड़ी के तख्ते लगवाए। उसका अपना निवास भवन इसके पीछे था, वह भी इसी प्रकार का था। सुलेमान ने फिरौन की पुत्री के लिए, जिसके साथ उसने विवाह किया था, इस कक्ष के समान एक महल बनवाया। ये सब इमारतें प्रवेश से बड़े आंगन तक और नींव से छत तक बढ़िया पत्थरों से बनाए गए, जो माप के अनुसार कटकर पीछे और सामने से आरे से छांटे गए थे।
नींव में बड़े बड़े गड़े हुए पत्थर रखे गए, जो आठ आठ और दस दस हाथ के थे। उनके ऊपर बढ़िया गड़े हुए पत्थर और देवदार की धरने रखी गई। बड़े आंगन के चारों ओर एक दीवार थी, जिसमें तीन रद्दे गड़े पत्थर और देवदार की एक परत थी। प्रभु के मंदिर के भीतरी आंगन और उसके मंडप के चारों ओर इसी प्रकार की दीवार थी। ठठेरा हिराम। राजा सुलेमान ने तीरुस से हिराम को बुलवाया। वह नफ्ताली कुल की एक विधवा का पुत्र था। उसका पिता तीरुस निवासी ठठेरा था। वह कांसे के सब प्रकार के कामों का कुशल और अनुभवी शिल्पकार था। उसने राजा सुलेमान के पास आकर उसका सब काम किया। कांसे के खंबे। उसने कांसे के दो खंबे डाले। हर खंबे की ऊंचाई अठारह हाथ थी और उसकी परिधि बारह हाथ। उसने खंभों के सिरों पर बिठाने के लिए कांसे के ढले हुए दो स्तंभ शीर्ष बनाए। हर स्तंभ शीर्ष की ऊंचाई पाँच हजार थी। स्तंभ शीर्षों के लिए उसने सात चौखानेदार जालियां और संकलदार झलरें बनवाई। उसने दोनों स्तंभ शीर्षों की जालियों के चारों ओर अनारों की दो लकड़ियां लगाई। मंडप के स्तंभ शीर्ष शोशन पुष्प के आकार के थे और चार हाथ ऊंचे थे। स्तंभों के उभरे हुए गोलाकार भाग के ऊपर जालियों के पास स्तंभ शीर्षों के चारों ओर दो सौ पंक्तिबद्ध अनार सुशोभित थे। उसने उन खंभों को मंदिर के प्रवेश मंडप के सामने रखा। उसने एक खंबे को दाहिनी ओर रखा और उसने याकीन नाम दिया। दूसरे खंबे को बाईं ओर रखा और उसका नाम बोआज रखा। खंभों के सिरे शोशन पुष्प के आकार के थे। खंभों का कार्य इसी रूप में समाप्त हुआ। कांसे का हौज। अब उसने कांसे का एक बड़ा वृत्ताकार हौज डाला। वह एक किनारे से दूसरे किनारे तक दस हाथ का था। वह पांच हाथ ऊंचा था और उसकी परिधि तीस हाथ की थी। उसके किनारों के नीचे हौज के चारों तरफ बेड़ियां बनी थी। एक एक हाथ की लंबाई में दस बेड़ियां। बेड़ियां दो पंक्तियों में थी और हौज के साथ ढली गई थी।
हौज बारह बैलों पर अवधारित था। बैलों में तीन के मुंह उत्तर की ओर थे, तीन के पश्चिम की ओर, तीन के दक्षिण की ओर और तीन के पूर्व की ओर। उनके पिछले भाग भीतर की ओर थे। हौज के धातु की मोटाई चार अंगुल थी। उसका किनारा प्याले के किनारे के समान शोषण पुष्प के आकार का था। इसमें करीब नब्बे हजार लीटर समाता था। कांसे की चिलमचियाँ। उसने कांसे के दस ठेले बनवाए। हर एक ठेला चार हाथ लंबा था, चार हाथ चौड़ा और तीन हाथ ऊंचा। उनका निर्माण इस प्रकार हुआ था। उनके दोनों ओर के पटरे चौखटों में लगाए जाते थे। चौखटों पर और चौखटों में लगे पटरों पर सींग, बछड़े और कीरूब चित्रित थे। सींगों और बछड़ों के ऊपर और उनके नीचे झलरें बनी थी। प्रत्येक ठेले में कांसे और चार पहिए थे और कांसे की धुरियां और चिलमची रखने के लिए चारों कोनों से लगे आधार थे, जो ढाल कर बनाए गए थे और उनके प्रसव में झलरें बनी थी। प्रत्येक ठेले में एक चिलमची थी जो एक हाथ बाहर निकली थी। वह गोलाकार और डेढ़ हाथ गहरी थी। इस पर फूलों की खुदाई थी। ठेले के पटरे गोल नहीं बल्कि चौकोर थे। इन पटरों के नीचे चार पहिए थे। पहियों की धुरियां ठेलों से जुड़ी थी। प्रत्येक पहिया डेढ़ हाथ ऊंचा था। वे रथ के पहियों के समान थे। उनकी धुरियां, नेमियां, आरे और नाभियां सब ढली हुई थी। प्रत्येक ठेले के चारों कोनों पर चार चार हत्थे थे जो ठेले से निकले हुए थे। ठेले के सिरे पर चारों ओर आधे हाथ की गोलाई थी। उसके ऊपरी भाग में हत्थे थे और उनके नीचे पटरे। हत्थों और पटरों पर जहाँ जहाँ जगह थी उसने केरूबों, सिंहों और खजूरों की आकृतियाँ और झलरें बनाई। इस प्रकार उसने दस ठेले बनाए। वे सब एक प्रकार, एक ही नाप और एक ही आकार में ढाले गए थे। फिर उसने कांसे की दस चिलमचियाँ बनाई। उनमें एक हज़ार आठ सौ साठ लीटर समाता था। प्रत्येक चिलमची चार हाथ की थी और दसों ठेलों के लिए एक एक चिलमची थी। उसने मंदिर के दक्षिण की ओर पांच ठेले रखे और मंदिर के उत्तर की ओर पांच ठेले, और उसने हौज को मंदिर के दक्षिण पूर्व कोने में रखा।
विभिन्न वस्तुओं का निर्माण। अंत में हीराम ने पात्र, फावड़ियाँ और कटोरे बनाए। इस प्रकार हीराम ने वे सब कार्य पूरे किए जिनकी आज्ञा राजा सुलेमान ने प्रभु के मंदिर के लिए उसे दी थी। दो खंबे, खंभों के ऊपर दो गोलाकार स्तंभ शीर्ष और खंभों के सिरे पर के दोनों गोलाकार स्तंभ शीर्षों को सजाने के लिए दो जालियां, दोनों जालियों के लिए चार सौ अनार, खंभों के दोनों गोलाकार स्तंभ शीर्षों को सजाने के लिए प्रत्येक जाली की दो दो पंक्तियों में अनार लटके थे। दस ठेले और उन ठेलों पर दस चिलमचियाँ, हौज और हौज के नीचे बारह बैल, पात्र, फावड़ियाँ और कटोरे। ये सब सामान झिलमिलाते कांसे के थे जो हीराम ने प्रभु के मंदिर के लिए राजा सुलेमान की आज्ञा से बनाए। उन्हें राजा ने शुकोत और सारतान के बीच चिकनी मिट्टी वाले भूमि में यार्दन के मैदान में ढलवाया। उन सामानों की संख्या इतनी अधिक थी कि सुलेमान ने उनकी तौल नहीं कराई, इसलिए कांसे का वजन मालूम नहीं हो सका। अन्य आवश्यक सामान। सुलेमान ने प्रभु के भवन के लिए निम्नलिखित सब सामान बनवाए। सोने की वेदी, सोने की मेज जिस पर भेंट की रोटियां रखी जाती है, शुद्ध सोने के दीपाधार, परम पवित्र स्थान के सामने दाहिनी ओर के लिए पांच और बाईं ओर के लिए पांच, सोने की बेड़ियां, दीपक और चिमटे, शुद्ध सोने के पात्र, कैंचियां, बर्तन, कलछियां और लोबान के पात्र। मंदिर के भीतरी भाग अर्थात भीतरी परम पवित्र स्थान के और मंदिर के मध्य भाग के द्वारों की सोने की चूलें। जब जब काम जिसे राजा सुलेमान ने प्रभु के मंदिर के लिए करवाया पूरा हो गया, तब सुलेमान ने अपने पिता दाऊद द्वारा समर्पित समस्त सामग्री अर्थात चांदी, सोना और अन्य सामान लाकर प्रभु के मंदिर के भंडारों में रखवा दिया।
स्तोत्र ग्रंथ अध्याय एक सौ सत्तालीस। हालेलुया। अपने ईश्वर का भजन गाना कितना अच्छा है, उसकी स्तुति करना कितना सुखद है। प्रभु यरूशलेम को पुनः बनवाता और इस्राएली निर्वासितों को एकत्र करता है और दुखियों को दिलासा देता है और उनके घावों पर पट्टी बांधता है।
वह तारों की संख्या निश्चित करता और एक एक को नाम लेकर पुकारता है। हमारा प्रभु महान, सर्वशक्तिमान और सर्वज्ञ है। वह दीनों को संभालता और विधर्मियों को नीचे गिराता है। धन्यवाद देते हुए प्रभु का गीत गाओ, सितार बजाते हुए प्रभु का भजन सुनाओ। वह आकाश को बादलों से आच्छादित करता, पृथ्वी पर पानी बरसाता और पर्वतों पर घास उगाता है। वह पशुओं को चारा देता है और कौवों के बच्चों को भी जो उसे पुकारते हैं। वह युधस्व की शक्ति पर प्रसन्न नहीं होता और मनुष्यों के बल को महत्व नहीं देता। प्रभु श्रद्धालु भक्तों पर प्रसन्न होता है, उन लोगों पर जो उसकी कृपा का भरोसा करते हैं। यरूशलेम प्रभु की स्तुति कर, सिय्योन अपने ईश्वर का गुणगान कर। उसने तेरे फाटकों के अर्गल सुदृढ़ बना दिए, उसने तेरे यहाँ के बच्चों को आशीर्वाद दिया। वह तेरे प्रांतों में शांति बनाए रखता और तुझे उत्तम गेहूं से तृप्त करता है। वह पृथ्वी को अपना आदेश देता है, उसकी वाणी शीघ्र ही फैल जाती है। वह उनकी तरह हिम बरसाता और राख की तरह पाला गिराता है। वह ओले के कण छितराता है, ठंड के सामने कौन टिक सकता है। वह आदेश देता है और बर्फ पिघलती है। वह पावन भेजता है और जलधाराएं बहती हैं। वह याकूब को अपना आदेश देता और इस्राएल के लिए अपना विधान घोषित करता है। उसने किसी अन्य राष्ट्र के लिए ऐसा नहीं किया, उसने उनके लिए अपने नियम नहीं प्रकट किए। हालेलुया। कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र, अध्याय चार। लोग हमें मसीह के सेवक और ईश्वर के रहस्यों के करिंदा समझे। अब करिंदा से यह आशा की जाती है कि वह ईमानदार निकले। मेरे लिए इस बात का कोई महत्व नहीं कि आप लोग अथवा मनुष्यों का कोई न्यायालय मुझे योग्य समझे।
मैं स्वयं भी अपना न्याय नहीं करता। मैं अपने में कोई दोष नहीं पाता, किंतु इसका अर्थ यह नहीं कि मैं निर्दोष हूँ। प्रभु ही मेरे न्यायकर्ता है। इसलिए प्रभु के आने तक कोई किसी का न्याय नहीं करे। वह अंधकार के रहस्य प्रकाश में लाएंगे और हृदयों के गुप्त अभिप्राय प्रकट करेंगे। उस समय हर एक को ईश्वर की ओर से यथायोग्य श्रेय दिया जाएगा। भाइयों, मैंने आप लोगों के लिए अपने और अपोलोस के विषय में यह स्पष्टीकरण दिया है, जिससे आप हमारे उदाहरण से यह शिक्षा ग्रहण करें कि कोई भी धर्म ग्रंथ की मर्यादा का उल्लंघन ना करें और आप एक का पक्ष लेते हुए और दूसरे का तिरस्कार करते हुए घमंडी ना बने। कौन आपको दूसरों की अपेक्षा अधिक महत्व देता है? आपके पास क्या है जो आपको ना दिया गया है? और यदि आपको सब कुछ दान में मिला है तो इस पर गर्व क्यों करते हैं, मानो यह आपको ना दिया गया हो? अब तो आप लोग तृप्त हो गए हैं, आप धनी हो गए हैं, हमारे बिना ही आपको राज्य मिल चुका है। कितना अच्छा होता यदि आपको सचमुच राज्य मिला होता, तब हम भी शायद आपके राज्य के सहभागी बन जाते। मुझे ऐसा लगता है कि ईश्वर ने हम प्रेरितों को मनुष्यों में सबसे नीचा रखा है। हम रंगभूमि में प्राणदंड भोगने वाले मनुष्यों की तरह हैं। हम विश्व के लिए स्वर्गदूतों और मनुष्यों दोनों के लिए तमाशा बन गए हैं। हम मसीह के कारण मूर्ख हैं, किंतु आप मसीह के समझदार अनुयायी हैं। हम दुर्बल हैं और आप बलवान हैं। आप लोगों को सम्मान मिल रहा है और हमें तिरस्कार। हम इस समय भी भूखे और प्यासे हैं, फटे पुराने कपड़े पहनते हैं, मार खाते हैं, भटकते फिरते हैं और अपने हाथों से परिश्रम करते करते थक जाते हैं। लोग हमारा अपमान करते हैं और हम आशीर्वाद देते हैं। वे हम पर अत्याचार करते हैं और हम सहते जाते हैं।
वे हमारी निंदा करते हैं और हम नम्रतापूर्वक अनुनय विनय करते हैं। लोग अब भी हमारे साथ ऐसा व्यवहार करते हैं मानो हम पृथ्वी के कचरे और समाज के कूड़ा करकट हों। पौलुस का पितृतुल्य प्रेम। मैं आप लोगों को लज्जित करने के लिए यह नहीं लिख रहा हूँ, बल्कि आपको अपनी प्यारी संतान मानकर समझा रहा हूँ, क्योंकि हो सकता है कि मसीह में आपके हजार शिक्षक हों, किंतु आपके अनेक पिता नहीं हैं। मैंने सुसमाचार द्वारा ईसा मसीह में आप लोगों को उत्पन्न किया है, इसलिए मैं आप लोगों से यह अनुरोध करता हूँ कि आप मेरा अनुसरण करें। इसी से मैंने प्रभु में अपने प्रिय एवं विश्वासी पुत्र तिमोथी को आपके यहाँ भेजा है। वह आपको मसीह के विषय में मेरी शिक्षा का स्मरण दिलाएंगे, जिसका मैं सब जगह हर कलीसिया में प्रचार करता हूँ। कुछ लोग यह समझकर घमंडी बन गए हैं कि मैं आपके यहाँ नहीं आऊँगा। यदि प्रभु की इच्छा हो तो मैं शीघ्र ही आप लोगों के यहाँ आऊँगा और उनकी बातों से नहीं बल्कि उनके कार्यों से उन घमंडियों को परखना चाहूँगा, क्योंकि ईश्वर का राज्य बातों में नहीं बल्कि कार्यों में है। आप लोग क्या चाहते हैं? क्या मैं लाठी लिए आपके पास आऊं या प्रेम और कोमलता का भाव लेकर?